स्वाइब यूट्यूब चैनल पर आई हूँ आप सभी अच्छे होंगे स्वाजत होंगे एक अरखूस होंगे तो आज हम बनाने जा रहे हैं बेसन का डोकला तो इससे बनाने के लिए हमने एक कटोरी बेसन लिया है आप अपने एकोडिंग बेसन ज्यादा या कम ले सकते हैं रखेत बनाना सुरू करते हैं, इसे बनाना के लिए हमने एक बड़ा कटोरी लिया है अब अब इसमें भी सन को ले लेते हैं और भी सन में हम एक चमत जीनी 90 जूटी चमत नमक थोड़ा हालदी पाउडर चीनी और नमक का आयूज हम कर रहें ताकि हमारा धुगला थोड़ा मिठा भी लगए और नमकिन भी लगए और हल्दी पावडर डालके थोड़ा थोड़ा पानी डालेंगे और इसका हम बेटर तयार कर लेंगे बेटर हम थोड़ा मोटा ही रखेंगे देखिए बेटर हमारा तयार हो चुका है आप इसे हम करीब 10-15 मिनट तक ढख के छोड़ देगे ताकि हमारा बेटर फूल सके देखिए हमारा बेटर फूल चुका है आप इसमें हम डालेंगे इनो ताकि हमारा डुकला स्पंजी बन सके आप इनो की जगह बेकिंग सोडा या थाले का भी यूज कर सकते हैं और इसे एक थाली में हम निकाल लेंगे थाली थोड़ा गहरा वाला ही थाली हम लेंगे जिसकी उंचा ही हो और थाली में हम चार्व andar तिल लागा लेंगे ताकि हमारा डुकला अंदर से चीपके नहीं और हम डोकले की बेटर को प्योकना हमने ढूखले के बेटर को इस थाली में सेट कर लिया अच्छी तरह से आप हमें कड़ाई में पाने गरम होने के लिए रख दिये हैं और इसमें एक कटोरी रख दिये हैं आपके पास स्टेंड हो तो आप स्टेंड का भी उच कर सकते हैं देखें पानी उबल चुका अब इसम पख जाए अब बढ़ी घॉज़ किजिए गा च्छोटी तल ठाली का यूज़ नहीं किजिए गा आप इसे चेक कर लेते हैं की हमरा ढूखला पका है या नहीं इसे चेक करने के लिए हमने एक चाकु लिया है और इसे हम डिप करेंगे ढूखला में देखें नहीं लग्चि और राय डालेंगे इसमें रखरी चटक चुकी है अब इसमें हम डालेंगे खटका ह हो आप हरी मिछ में चीरा लगा लिया है आप अपने अकोडिग ज्यादा एक कम मिर्चि सकते हैं हमने 8-10 मिर्चि लिए और कड़ी पत्ता इसमें याड़ करेंगे ताकि धोकला का फिलिवर हमरा अच्छा बनी कि अब हम धोकले को कट कर लेते हैं कि दोकला कट कर लिए आप इसमें हम छोका लगाएंगे और इसमें हम हरी धनिया की पत्ती थोड़ा उपर से डालेंगे हमारा धोकला बिल्कुल रेडि हो चुका है और इसे एक प्लेट में हम निकाल लेंगे बिल्कल मार्किट की तरह हमारा धोकला बनके रेडि हुआ है और उपर से हम एक निम्भू का रस इसमें छिड़क देंगे ताकि हमारा धोकला का फ्लेवर खटा, मिठा और नमकिन तीनों में आए दम धोकला स्पंजी और सॉप्ट बन के तयार हुआ है आप सब एक बर जड़ू ट्राइ किजिएगा ऐसी ही रसीपी की वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल पर लाइक सब्सक्राइब कर दिजिएगा थैंक यू